पूर्वी Canada के जंगलों में लगी आग के धुएं ने पूरी अमेरिका में कहर मचा दिया है। पहले न्यूयॉर्क शहर की हवा का रंग बदला था, अब Washington DC के अलावा दूसरे शहर भी इसकी चपेट में आने लगे हैं। इस आग के धुएं से शहरों में बने धुंधलके ने देखने की क्षमता पूरी तरह से कम कर दी है और बदबू ने भी लोगों का घरों से निकलना दूभर कर दिया है। ये सब किसी सामान्य शहरी प्रदूषण की वजह से नहीं है, लेकिन जंगल में आग किसी शहर की हवा का रंग कैसे बदल सकती है, ये सवाल बार बार उठ रहा है। इस पर विज्ञान क्या कहता है, चलिए आपको वो समझाते हैं। पहले तो पश्चिमी अमेरिका और पश्चिमी Canada में ही पिछले कुछ सालों से जंगल की आग का कहर देखने को मिल रहा था, लेकिन ये पहली बार है जब पूर्वी Canada में भी ऐसी आग लगी है और पूर्वी अमेरिका इसके असर से जूझ रहा है। और न्यूयॉर्क, Washington DC जैसे शहर भी दुनिया के जो सबसे प्रमुख शहर गिने जाते हैं, वो भी इसकी चपेट में आ गए हैं। बड़े शहरों में प्रदूषण भी अधिक हो गया है, लेकिन उससे शहर की हवा का रंग इस तरह से नहीं बदल सकता जैसे कि अभी बदला हुआ देखने को मिल रहा है। शहर में इस तरह का असामान्य प्रदूषण Smog की वजह से होता है। Smog शब्द Smoke यानी कि धुआं और फॉग यानी कि कोहरा शब्द से बना हुआ है। जंगल की आग हो या कोई औद्योगिक प्रदूषण, जब भी धुआं शहर के प्रदूषण से मिलता है तो शहर के वायुमंडल में रासायनिक प्रक्रियाएं ऐसी होने लगती हैं जिससे हवा में ऐसे रसायन बनने लगते हैं जिसकी वजह से हवा के रंग में लालिमा आने लगती है। वायुमंडल में मौजूद छोटे-छोटे कण जैसे कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन आसमान से आने वाले प्रकाश को फैलाने का काम करते हैं, जिसे रेलिंग स्कैटरिंग कहते हैं। इस प्रक्रिया से प्रकाश की तरंगें क्षेत्राव होने लगती हैं, जिसमें नीले रंग के तिरंगे ज्यादा बिखरी हुई दिखते हैं और सामान्य तौर पर आकाश इसी वजह से नीला दिखाई देता है। लेकिन कुछ खास परिस्थितियों में इसमें बदलाव भी आ जाता है। शहरी प्रदूषण में नाइट्रोजन के ऑक्साइड की प्रमुखता ज्यादा होती है। इसकी वजह से जीवाश्म ईंधन वाले वाहन होते हैं। ये ऑक्साइड धुएं के बड़े कणों से मिलकर खास तरह के रासायनिक प्रतिक्रियाओं की श्रृंखला बनाते हैं, जिससे खास तरह के Smog का निर्माण होता है, जिसे Photochemical Smog भी कहते हैं। इसके बनने से नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सूर्य की रोशनी और वाष्पशील जैविक यौगिक का योगदान होता है। अमूमन शहरी प्रदूषण में वाष्पशील जैविक पदार्थ बहुत कम होते हैं, इसलिए ऐसे Smog कम देखने को मिलता है। जंगल की आग का धुआं इसी समीकरण वाष्पशील जैविक पदार्थों की कमी को पूरा करने के लिए Photochemical Smog के निर्माण की आदर्श स्थिति बना देते हैं। जंगल के आग के धुएं के साथ हवा में जली हुई राख के कण होते हैं जो आकार में बड़े होते हैं। यही वाष्पशील जैविक पदार्थ होते हैं जिनकी वजह से प्रकाश की तरंगों में बिखराव सा आ जाता है। अब अगर बताएं कि लाल रंग कैसे होता है तो बड़े कणों की वजह से जो आकार के कारण पार्टिकुलेट मैटर कहे जाते हैं और रासायनिक तौर पर वो वाष्पशील जैविक पदार्थ होते हैं। आकाश से आने वाली सूर्य की रोशनी में लाल और उसी आसपास तिरंगों का बिखराव ज्यादा होने लगता है। इसी वजह से हवा का रंग पीला, नारंगी और लाल देखने को मिलता है। इस बिखराव को मी स्कैटरिंग या फिर बिखराव कहते हैं, जो कि रेलिंग बिखराव पर हावी हो जाता है। इस तरह की प्रक्रिया जंगल की आग बहुत ज्यादा औद्योगिक प्रदूषण और ज्वालामुखी विस्फोट के हालात में देखने को मिलती है।